नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है दोस्तों border security force, यानी कि बीएसएफ में दोस्तों जो भर्ती निकली है हम इस वीडियो में उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपके लिए बहुत ज़रूरी चीज़ बता देने वाला हूं आपके लिए, जो कि आपके लिए पता होना चाहिए। आपने इस समय YouTube पर देख रहे होंगे कि बीएसएफ में कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और एसआई इंस्पेक्टर के काफ़ी सारी वैकेंसीज के लिए यहाँ पर जो है वो वीडियोस घूम रही हैं YouTube पे। क्या ये वीडियोस सही हैं? ठीक है, क्या ये भर्ती निकली है ये सही है? आज के इस वीडियो में हम ये पूरे के पूरे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपके लिए कुछ वैकेंसीज दिखा देना चाहता हूँ, कुछ वीडियोस दिखा देना चाहता हूँ जहाँ पर ये बताया जा रहा है कि ये भर्ती निकली हुई है। ठीक है,
लास्ट भर्ती का एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पर फिल करना होगा।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये भर्ती निकली हुई नहीं है दोस्तों, भर्ती निकली हुई है, लेकिन यहाँ पर जो आपके लिए मेन बात है वो कोई नहीं बताएगा। ठीक है, यहाँ पर मेन बात आपके लिए किसी ने नहीं बताई है, सबने आपको ये बताया है कि यहाँ पर भर्ती निकली है, भर्ती निकली है और भर्ती निकली है। ठीक है, तो आप सुन लीजिए क्या कह रहे हैं ये।
सबसे पहले अपना फ़ोटो और आपको यहाँ पर सभी जानकारी अपने फिल कर देनी है। उसको सेंड करना होगा, उसका एड्रेस हमारी वेबसाइट पर दिया गया।
ठीक है, यहाँ पर दोस्तों ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर आपकी बीएसएफ की जो है वो भर्ती निकली हुई है।
जैसे आप हमारी और आपको यहाँ पर सभी जानकारी अपने फिल
तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ, आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, चलो एक वीडियो और दिखा देता हूँ, यहाँ पर भी देख लीजिए आप। ये भी बोल रहे हैं कि बीएसएफ में एसआई हेड कांस्टेबल कांस्टेबल का रिक्रूटमेंट चल रहा है।
कंस्टेबल रिक्रूटमेंट दो हज़ार बीस तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना होगा।
यहाँ पे पूरी जानकारी आपके लिए अच्छे से दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि भाई आप इस भर्ती में कैसे अप्लाई करना है, मतलब इन्होंने इस भर्ती के लिए बिल्कुल सही करार दे दिया है।
जैसे क्लिक करेंगे आप इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन वाले पेज पे आ जाएँगे। जैसे आप देख सकते अपडेट के बारे में बात करते हैं आज वीडियो इसलिए आपको बता दी चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि किसी वैकेंसी के बारे में सब।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये भर्ती नहीं निकली हुई है, भर्ती निकली है दोस्तों, लेकिन किसके लिए निकली है ये किसी ने आपके लिए नहीं बताया है। तो अभी आप दोस्तों यहाँ पर आ जाइए बीएसएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये देखिए तेरह अगस्त तक दोस्तों ये अपडेटेड है, उसके बाद में यहाँ पर कोई भी नोटिस पब्लिश नहीं किया गया है। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों जो लास्ट भर्ती की अपडेट निकल के आई है वो है वॉक इन इंटरव्यू बीएसएफ यहाँ पे। ठीक है, तो बीएसएफ इसकी भी मैंने वीडियो बनाई थी वॉक इन इंटरव्यू। ये दोस्तों टेम्परेरी बेसिस पे जॉब है। ठीक है, तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, लेकिन उसके बाद में यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं किया गया है। अब मैं आपको पहले वाली वीडियो में आगे दिखा देना चाहता हूँ, थोड़ा सा इसको पीछे करूँगा तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे कॉलम नंबर चार में service number and rank and name of organisation.
यहाँ पर फिल करना होगा सबसे पहले अपना photo और आपको यहाँ पर सभी जानकारी अपने फिल कर देनी है। उसको सेंड करना होगा, उसका एड्रेस।
इसको देख के आपको कुछ ना कुछ समझ में आया होगा, अगर नहीं आया है तो मैं आपके लिए अच्छे से आगे इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। ठीक है, अभी हम इनको दोस्तों क्लोज कर देते हैं और हम आ जाते हैं अपने एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में। तो दोस्तों ये बात सही है कि यहाँ पर भर्ती निकली हुई है director general board border security force, लेकिन मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ यहाँ पर पहले ही आपको ये भी बता दूं कि कौन-कौन से पोस्ट पर भर्ती निकली है। ठीक है, तो इंस्पेक्टर के पोस्ट पर भर्ती निकली है, ड्राफ्टमैन, सब इंस्पेक्टर वर्क्स, उसके बाद में सब इंस्पेक्टर जूनियर इंजीनियर, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ग्रुप सी के पोस्ट पे हेड कांस्टेबल की भर्ती निकली हुई है। उसके बाद में हेड कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक, उसके बाद में head constable wireman oblique lineman, head constable electrician oblique electrical, ठीक है, head constable mason, head constable pump operator, head constable pioneer और हेड कांस्टेबल वेल्डर टेक्नीशियन। उसके बाद में दोस्तों कांस्टेबल की भी वैकेंसीज है यहाँ पर, कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर। इन प्रकार के दोस्तों ये हैं, ये सभी वैकेंसीज निकली हुई हैं। लेकिन आपके लिए जो बात मैं बताने वाला हूँ वो आपको कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। आप अगर इस एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर को ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, eligibility condition for appointment on deputation basis. तो डिपुटेशन बेसिस का आप मतलब समझते हैं, अगर नहीं समझते हैं तो मैं आपके लिए बताने वाला हूँ, ठीक है। आप इसको भी ठीक से पढ़ लीजिए। Filling up group B and C post, non gazetted non ministerial combatant post on deputation basis in BSF engage setup and NDRF battalions. It has been proposed to fill up following Group B and Group C post in BSF engineering setup as well as NDRF battalion, which is non-gazetted, non-ministerial combatized post for a period of mentioned against each. The eligibility condition are as under. Eligibility condition में आप देखेंगे इंस्पेक्टर ड्राफ्टमैन के आप देख रहे हैं तो office sorry official of draftsman cadre under the central government of state government union territories, ठीक है, holding analogues post in regular basis, ठीक है, with five years of regular service in post in level six, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ये क्या बता रहे हैं कि आपकी, आप अगर पहले से ही बीएसएफ में जॉब कर रहे हैं तो आपके लिए ये भर्ती है अपग्रेड होने के लिए। मतलब आप अगर कांस्टेबल के पद पर हैं तो आप इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, इस तरह से दोस्तों क्या है, आप आपका जो डिपार्टमेंटल प्रमोशन होता है उसमें इस भर्ती में शामिल होकर आपके लिए वो है। ये भर्ती जो है वो फ्रेशर के लिए नहीं है, ठीक है। ये भर्ती बिल्कुल भी फ्रेशर के लिए नहीं है। मैं आपके लिए सबूत दिखाऊंगा दोस्तों, साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ भी है ऑन डिपुटेशन बेसिस। यहाँ पर कहीं नहीं लिखा हुआ होगा कि आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, ऑल इंडिया भर्ती या फिर इस स्टेट के लिए भर्ती, कहीं पर भी आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ठीक है। हर जगह लिखा हुआ है for deputation basis, deputation basis. तो डिपुटेशन का मतलब आप समझ लीजिए, ठीक है। डिपुटेशन का मतलब ये नहीं है कि आपको फ्रेशर के लिए जॉब है ये, मतलब आप सिविलियंस हैं और आप भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप पहले से ही बीएसएफ में सर्विस कर रहे हैं तो आप एनडीआरएफ के लिए और बीएसएफ के हायर पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी कुछ पीरियड के लिए है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, period of deputation will be for seven years, ठीक है।
उसके बाद में the maximum age for appointment by deputation shall not be fifty two years. तो फिफ्टी टू ईयर्स तक कोई एज ली जाती है क्या, बताओ। इसमें समझने वाली बात है आपके लिए। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है period of deputation will be for three years. तो ये दोस्तों फ्रेशर के लिए वैकेंसीज बिल्कुल नहीं है, आप बिल्कुल भी बहकावे में किसी के ना आएँ तो बहुत ही अच्छा होगा दोस्तों, ठीक है। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद केवल इतना ही था कि आप तक सही न्यूज़ पहुंचाना दोस्तों। मैंने आपके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दिखा दिया है, यहाँ पर कोई भी भर्ती नहीं निकली हुई, तो आप ज़्यादा बहकावे में किसी के भी ना आएँ, ठीक है। अगर आप दोस्तों एक्चुअल न्यूज़ चाहते हैं आपकी भर्ती से रिलेटेड तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए देते हैं बिल्कुल अच्छी न्यूज़। अगर भर्ती निकलेगी हम तभी वीडियो बनाएंगे, वरना हम वीडियो नहीं बनाएंगे। हम आपको बेवकूफ़ बना के कभी भी एक भी वीडियो नहीं डालते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। एक चीज़ जाने से पहले मैं और बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आपने लाइक ज़रूर किया होगा, अगर आपने नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों हमारा चैनल है यहाँ पर आपके लिए इस तरह से दिखाई देगा ShivaOnlineClasses. अगर आप YouTube पे सर्च करेंगे तो ये चैनल दोस्तों नंबर वन पे ट्रेंड ट्रेंड करेगा, आपको नंबर वन पे ये चैनल दिखाई देगा, ठीक है। तो यही थे इस वीडियो में बताने के लिए बस कि दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि जो भर्ती है वो ओनली डिपुटेशन बेसिस पे है, यहाँ पर कोई भी भर्ती नहीं निकली है सिविलियंस के लिए, फ्रेशर के लिए, ठीक है। ये वीडियो मैंने बताई, इनके चैनल का मैं नाम नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। अगर दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।